जी, दूध के दाम दो रुपये बढ़े अभी, हर कुछ दिन में बढ़ रहे हैं। तो आपको लग रहा है कि ये क्यों बढ़ रहे हैं या कुछ असर पड़ता है? जब चाय पीते हैं, दूध पीते हैं बच्चे तो कुछ लगता है क्या ये?
एक्चुअली असर तो पड़ता है क्योंकि डिपेंड करता है कि हर किसी की अर्निंग कितनी है।
हम्म।
और अगर हमेशा ऑन एंड ऑफ ये दो दो रुपये बढ़ता रहेगा तो पॉकेट पर तो भारी पड़ता ही है ये।
भारी पड़ता है।
भारी पड़ता है बिल्कुल।
तो मन में क्या ख्याल आता है, क्यों बढ़ रहे होंगे? एक आध कोई एजम्पशन या कोई अनुमान तो लगाते होंगे आपके, इसलिए बढ़ रहे होंगे।
अनुमान क्या लगा सकते हैं? जो भी रीज़न होगा महँगाई हर चीज़ की बढ़ रही है वो भी बढ़ रहा है। इसका कोई स्पेसिफिक रीज़न तो होना नहीं चाहिए मुझे लगता है।
हम्म।
बीच में जीएसटी की वजह से बढ़ गया, किसी रीज़न से बढ़ गया, अब इसका आइडिया तो नहीं है अपने को।
घर पर असर पड़ता है बजट पे इसका?
अब अगर हम सिर्फ इसका देखें कि दो रुपए है तो उस तरीके से तो नहीं पड़ता, लेकिन हाँ जब पूरा मंथ का आप जोड़ोगे तब ज़रूर निकल के आता है और इस तरीके से फ़र्क पड़ता है।
हम्म।
अदरवाइज़ तो दो रुपए फिर कहीं मैटर नहीं करता, लेकिन हाँ जब पूरा कैलकुलेट करोगे तो पड़ता है।
हाँ। हाँ, थोड़ा थोड़ा करके बड़ा हो जाता है। दूध खरीदती हैं आप?
दूध मैं खरीदती नहीं हूँ, मेरे तो खुद ही घर में गाय हैं, काफ़ी सारी गायें हैं, हाँ, 10-15 हैं, मेरी मम्मी उनको देख-रेख करती है उनकी।
अच्छा। हम्म।
हाँ जी।
इतना इतने ज़्यादा है, दस या पंद्रह आपको पता नहीं इतनी है, मतलब गिनती नहीं हो रही।
हाँ, मुझे गिनती नहीं है, हाँ, गिनती नहीं है मुझे।
तो आपने क्यों नहीं कंटिन्यू करते मम्मी के साथ?
मम्मी के साथ मेरे भाई लोग हैं, वो लोग करते हैं, तो मैं हाँ, मैं नहीं कर सकती।
भाई लोग करते हैं। तो आपको कुछ पता है हिसाब किताब कितने का बिकता है, ये सब कुछ पता है आपको?
हाँ, मुझे ऐसा लगता है अ, 60 रुपए किलो बिकता है शायद, 60 या हाँ, 60 या 65 मेरी मम्मी थोड़ी कम
सात रुपये। और होता कितना है, होता कितना है दूध?
क्या चीज़ का?
होता कितना रोज़?
रोज़ हो जाता है 15-20 लीटर तो होता होगा, हाँ।
पंद्रह बीस लीटर हो जाता है। तो ये दूध के दाम अभी बढ़ रहे हैं।
जी।
आप तो बाहर का पैकेट नहीं खरीद रहे, लेकिन पैकेट वाला बढ़ता है।
जी, जी।
तो कभी सोचते हैं आप कि किस लिए बढ़ रहा है? वैसे आपके घर तो गाय हैं, आपको पता होगा किस लिए बढ़ रहा है।
जी, आजकल चारे वगैरह ये उनका खाना-पीना बहुत महँगा आता है, तो इसलिए तो दूध का रेट तो बढ़ेगा ही, अगर नहीं बढ़ेगा तो फिर उनका चारा नहीं आ पाएगा, ठीक से उन्हें खिला नहीं पाएँगे, फिर वो हेल्दी फिर ज़्यादा दूध नहीं दे पाते हैं।
हम्म। हम्म। दूध का पैकेट खरीदती हैं आप?
हाँ जी, खरीदती हूँ।
क्या चेंज महसूस किया अभी?
दिन पे दिन उसके रेट बढ़ते जा रहे हैं। पहले साठ का आता था, फिर पहले फिफ्टी एट का हुआ, फिर सीधे उन्होंने सिक्सटी का कर दिया, सिक्सटी टू हुआ, अब सिक्सटी फोर से सिक्सटी सिक्स हो गया। और दो तीन दिन में ही, एक हफ्ते में ही रेट उनके बढ़ जाते हैं और इनकम इतनी है नहीं तो हम कहाँ से पे करेंगे, लेकिन मजबूरी में लेना पड़ता है, ऑप्शन नहीं है हमारे पास।
तो कभी पूछा किसी से कि भाई क्यों बढ़ रहे हैं, कहीं कोई पूछ?
अब पूछा तो कभी नहीं है, लेकिन मैं आप ही से पूछ लेती क्यों बढ़ रहे हैं, आप बता दीजिए।
हम्म, ये हमसे पूछ रही हैं, हम जवाब लेंगे अभी थोड़ी देर में।
आप गवर्नमेंट से पूछिए ना। मैं गवर्नमेंट से ही पूछूंगी कि रेट्स क्यों बढ़ रहे हैं, क्यों इतनी महंगाई बढ़ रही है, क्यों नहीं कुछ हो रहा।
हाँ, नहीं इसमें नहीं, वो तो किसान और दुग्ध पालक जो होते हैं, वो किसान लोग अ, देते हैं दूध।
किसानों को उतना नहीं मिल रहा ना।
हम्म।
मेरे पापा खुद एक किसान हैं, हमारी फसल अभी ख़राब हुई है और कोई वो नहीं मिल रहा।
हम्म।
आप छः हज़ार रुपये साल के दे रहे हो या दो हज़ार रुपये आप उनको तीन महीने चार महीने पे दे रहे हो तो उससे फसल का थोड़े ना नुकसान भरपाई होती है।
हम्म।
बारिश हो रही है, फसल ख़राब हो रही है, कुछ भी नहीं मिल रहा है उनको।
हम्म, नहीं, कितने पशु, ये तो फस- पशु का मामला और चारा का मामला है, पशु को खिलाया क्या जा रहा है?
चारा पशु मतलब मुझे नहीं समझ आ रहा, चारा तो फ्री का ही आ जाता है, खेतों में से कटता है।
हम्म, आपने बोला आपके पिताजी किसान हैं, कभी गई आप खेत में कुछ काम वाम करते हैं आप?
मेरे पापा रिटायर्ड हो चुके हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट थे और वो किसानी नहीं छोड़े हैं अभी तक, वो करते ही हैं।
हम्म।
हम नोएडा में ही रहते हैं और वो अ, हर महीने जाते हैं अपने खेत देखने के लिए और मैं भी गई हूँ, मैंने देखा है, वो खुद ही करवा काम वाम करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है क्योंकि मैं नोएडा में ही रही हूँ हमेशा से।
हम्म। कभी गाय वाय के या भैंस वैंस के पास गए आप लोग?
हमारे यहाँ खुद हमारे खुद हमारे घर में नोएडा में ही गाय और भैंस दोनों थी और मेरी मम्मी ने बहुत सेवा की है उसकी।
हम्म।
और एक्चुअली मम्मी पापा की काफ़ी एज हो गई है, वो कर नहीं पाते थे, तो इसलिए उन्होंने गाँव भेज दी।
तो हटा क्यों दिए फिर उसको? हम्म। तो आप किसान की बेटी हैं, लेकिन किसानी आपने कंटिन्यू नहीं करी है ना?
मैं खुद नहीं करती हूँ, मेरे पापा करते हैं, वो कंटिन्यू करते हैं।
हाँ।
हमारे खेत में गेहूँ वगैरह होता है।
हम्म। वैसे ये समस्या ओवरऑल सब जगह है, ना लड़के ना लड़कियां, कोई भी हो, क्योंकि किसानी में फ़ायदा रहा नहीं तो वो दूसरी चीज़ देखते हैं।
ऐसा नहीं किसानी में फ़ायदा है, आपको प्योर मिलता है, फ़ायदा है किसानी में क्योंकि फ़ायदा मिलता है, क्योंकि आपको प्योर मिल रही है चीज़ें, आपको गेहूँ प्योर मिल रहा है, चावल प्योर मिल रहा है, आपको जो आप खुद की फसल उगा रहे हो, हम कभी भी गेहूँ बाहर का नहीं खाते हैं।
नहीं है? हाँ। हाँ। हम्म। पर अभी आपने बोला कि प- दाम समझो अच्छे से नहीं मिल रहे हैं, थोड़ी देर पहले ये बोला था आपने।
वो जो तो फसल खराब होती है तो नहीं मिलता ना, वो प्राइ वो रेट नहीं मिल रहा है।
हाँ। हम्म।
आप गेहूँ किसान से कितने में खरीदा जा रहा है और कितने में बेचा जा रहा है, अब ये देखो ना।
हम्म। हम्म। चलिए, बात दूध से शुरू हुई थी, अब हम पड़ताल लगाते हैं। पूरे दुनिया में भारत सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश है। 200 मिलियन टन से थोड़ा सा ही कम है, लगभग लगभग 190 मान लीजिए आप। हम सबसे नंबर वन पे हैं, लेकिन तब भी दूध की खपत जितनी हो रही है उतनी सप्लाई नहीं हो रही है, चार गुना ज़्यादा खपत है, लेकिन फिर भी खपत पूरी नहीं हो पा रही है। दाम लेकिन बढ़ते रहते हैं। ज़रा पता लगाते हैं कि दाम बढ़ते क्यों हैं। चलिए हमारे साथ वहीं पर चलेंगे जहां से ये दाम बढ़ना नियंत्रित होता है, यानी किसान के पास। चलिए चलते हैं। नमस्कार, कितनी भैंसें हैं आप आपके पास में?
हमारे पास तीन भैंस।
तीन भैंसें हैं।
हाँ जी।
क्या नाम है आपका?
राजेंद्र।
राजेंद्र जी। तीन भैंसें और गाय भी दिख रही है मुझे।
दो गाय है जी।
दो गाय हैं।
हाँ जी।
ये दूध अभी क्या लीटर चल रहा है आपके यहाँ पे?
हमारे यहाँ जो दे रहे हैं वो साठ पैंसठ दे रहे हैं।
साठ पैंसठ नहीं, साठ है या पैंसठ है?
हाँ जी दूध यहाँ को दोनों है जैसे ही। सा हाँ तो दूध यहाँ को जो देते हैं ना वो साठ रुपये चल रहा है।
जैसे फुल क्रीम मान लो कितने का रुपए का दे रहे हैं? साठ रुपये चल रहा है बाज़ार में।
हाँ जी।
अमूल का और मदर डेयरी का ये दूध पैंसठ रुपए के आसपास में है।
हाँ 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 जी।
अमूल का थोड़ा सा कम होगा, मदर डेयरी का ज़्यादा है, उससे ज़्यादा है। सिक्सटी सिक्स रुपीज़ हो गया, दो रुपये बढ़ गए हैं मदर डेयरी का।
हाँ जी।
तो आप कितने में दे रहे हो आगे?
आगे तो हम दे रहे सत्तर में।
नहीं नहीं, आप सत्तर में बेच रहे हो?
नहीं यहाँ जो जाता है वो दूध यहाँ के जाता है साठ रुपये में।
यहाँ पे साठ रुपए में जा रहा है।
हाँ जी।
अच्छा, खिलाते क्या हैं, ये महंगा क्यों हो रहा है दूध?
तो उनका ही महंगा है।
तो उनका मतलब भूसा महंगा हो गया।
भूसा भूसा ही बहुत ज़्यादा महंगा हो गया है।
हाँ,
हाँ और बोट जो खड़ वगैरह सब महंगा ही आ रहा है इस टाइम।
क्या क्या खिलाते हैं ज़रा बताइए।
इसको सब खल देते हैं दलिया देते हैं और भूसा है ही।
खल मतलब खली, क्या सरसों की खली या किसकी?
हाँ खली। सरसों बिनौड़े ये सब मिक्स होके दे दिया जाता है।
अच्छा,
हाँ चूरी है छुल छिलका है सब तरह का।
एक दिन में एक भैंस कितना खा लेती होगी? किलो कुछ?
अब ये तो देखो अंदाज़ा लगाना सब सबको ये महीने महीने का खर्च हाँ जी बीस हज़ार रुपये का बोट बोट लग जाता है जी।
अच्छा, महीने का बता दो कितना चारे का महीने का खर्चा कितना आ रहा है? कितनी चार भैंस हैं और एक गाय है, बीस हजार रुपये इन पे खर्चा आ रहा है सारा कुछ, खली का अकेले का।
हाँ जी हाँ जी खल खल का और भूस हाँ जी और जो तूड़ी है वो अपने खेत की है तो उसमें हम लेते नहीं हैं अभी।
अच्छा, हम्म, उससे गुजारा हो रहा है, मतलब अपने खेत की भी खिलाते हैं और इधर की भी।
थोड़ा बहुत खेत अपना है तो उससे गुजारा हो रहा है। हाँ जी अगर हाँ हाँ अगर
बाजार में खल क्या खली मतलब क्या रुपए किलो चल रही है?
चालीस से पचास रुपये से किलो चालीस पचास से कम नहीं आता।
चालीस रुपए किलो। एक दिन में कितना खा लेते होंगे ये एक भैंस?
अब ये तो हमने देखो अंदाज़ा लगाया नहीं कि हाँ जी।
ये अंदाज़ा लगाया नहीं है, लेकिन महीने में बीस हज़ार सब कुछ मिला के बीस हज़ार खली पे लगता है, और बाकी पे फिर भूसे पे चारा पे कितना लगता है
हाँ खली पे लगता है। चारा चारा अलग भूसा। भूसा मैं अपने बताता रहूँगा अपना खेत का हो जाता है थोड़ा बहुत उससे अभी लेना नहीं पड़ेगा।
अपना खेत? नहीं, मान लो बाहर से खरीदना पड़, पड़े तो कितने रुपए लगेगा?
बाहर से दस दस हज़ार रुपये भूसा कम से कम लग जाएगा।
दस हज़ार, तो टोटल हो गया तीस हज़ार।
हाँ जी पाँच पाँच तीस हज़ार रुपये।
अच्छा, और तूड़ी वगैरह मिला लें, तूड़ी मतलब वो जो फसल का कट कट के रखता, हाँ हाँ,
वही भूस भूसा ही कहते हैं उसको। हाँ तो उसको लगा के अगर तीस हज़ार रुपये का खर्चा आ जाएगा तीन चार पाँच भैंसों पे।
टोटल पाँच पे तीस हज़ार रुपये का खर्चा आएगा।
हाँ जी हाँ कतई खर्चा आ जाएगा जी।
अच्छा, और पर पर डे कितना दूध निकल रहा है ये सबको मिला के?
अभी कोई दस दे रही है कोई पाँच दे रही है ऐसे देती है।
अच्छा, नहीं नहीं, एक टोटल पंद्रह लीटर निकल रहा है या क्या है?
हाँ। बीस लीटर से ऊपर हो जाता है।
बीस लीटर से ऊपर हो जाता है, तो बीस लीटर से ऊपर हो जाता है तो कितने रुपए हो जा हो जाएंगे?
हाँ जी। वो लगा लो साठ से साठ से क्या बैठ हाँ जी।
अब साठ के हिसाब से लगा लें, हैं, ये पर डे आपको मिल रहा है,
हाँ जी। हाँ जी।
ठीक है। तो और इनकी तबीयत वगैरह भी ख़राब होती होगी?
तबीयत भी ख़राब हो जाए नुकसान भी हो जाता है भैंस भी ख़राब हो जाती है बहुत दिक्कत आती है पशु में।
हम्म हम्म, ये बीएमडब्ल्यू की आप पहन रखे हो, कार वार है क्या आपके पास?
हाँ जी। और फिर ये तो नहीं ये तो बलियान पहन रखा जैसे मिल मार्केट में मिल गया ऐसे पहन लिया क्या दिक्कत है? हाँ जी।
अच्छा, हमने सोचा कि किसान के पास बीएमडब्ल्यू की ये है तो हो सकता है कार भी हो।
हाँ जी किसान किसान के पास कुछ देख लो तुम्हारे सामने सब चीज़ क्या रखा है बताओ।
कितनी गाय हैं, कितनी भैंस हैं और क्या दूध दे रही हैं और क्या हिसाब किताब चल रहा है अभी?
पाँच भैंस हैं। पाँच भैंस हैं।
सारी बराबर भी तो नहीं देती ना कोई।
सारी बराबर भी थोड़ी देर दूध कोई दस किलो भी देगा कोई दो किलो।
हम्म हम्म। कुल टोटल कितना दूध आ रहा है रोजाना का?
दूध तीस तीस बीस पचास लीटर है।
पचास लीटर दूध आ रहा है।
हम्म।
अब इसमें खर्चा कितना लग रहा है और बेच कितने में रहे हैं?
बिकता है ये अब ये लगा लो साठ के बराबर सही है लौंग पेट सब बराबर रहता है।
दोनों बराबर हैं।
दोनों चीज़ बराबर। बस ये जो ये जो खा पी लेते हैं ना दूध बस वही बचता है और कुछ नहीं बचता।
साठ रुपए लीटर बेच रहे हैं आप। हम्म हम्म।
और ये रखना थोड़ा मजबूरी है क्या करें और।
नहीं, बाजार में भी तो हम देख रहे हैं कि छियासठ रुपये किलो बिक रहा है।
यहाँ पे नहीं
छियासठ रुपये लीटर।
इसको नहीं लेने को तैयार होते लोग, विश्वास न करते इस पर।
हम्म।
ये कहते कि पानी मिला दिया।
हम्म।
नहीं करते ना विश्वास, उस थैली पे आ रही है उसमें विश्वास है, चाहे उस कुछ भी है वो।
हम्म। हम्म।
ये थैली छियासठ बिक जाएगी, ये नहीं बिकेंगे।
आप छियासठ नहीं बेचते, साठ बेच रहे हैं। लेकिन आप क्या क्या खिला रहे हैं इनको आप, और पर डे का रोजाना का कितना भूसा या फिर खली खा रहे हैं?
हम्म। बिलौने की खड़, छिलका, चोकर, ये सब चीज़ खिलाते हैं। गेहूं का दलिया।
रोजाना कितना खर्चा है इसमें?
गेहूं का दलिया दो हज़ार के करीब।
दो हज़ार रोजाना खर्चा है सब कुछ मिला के।
सारी
और पचास लीटर दोनों निकल रहे हैं। और लेबर का खर्चा कितना है?
दोनों टाइम। लेबर तो हम घर के ही हैं, लेबर कहाँ, घर के ही हैं हम सब।
लेबर घर का है।
लगता तो है,
लगता है
हैं?
अच्छा,
उसका। अरे वो तो लगेगा खर्चा तो।
खर्चा लगता है।
खर्चा अब ये लगा लो पाँच सौ रुपये हम बेलदार मिले, ये तो घर के घर के आदमी हैं।
पाँच सौ रुपये, पंद्रह सौ रुपये,
पाँच सौ रुपया हम एक आदमी।
पंद्रह सौ रुपये,
पंद्रह सौ रुपये और दो हज़ार रुपये, मतलब पैंतीस सौ रुपये का पर डे खर्चा है आपका इसके ऊपर,
पैंतीस सौ। हाँ,
पचास लीटर दूध पे। और बिक तो आपका ठीक रहा है, फिर तो आपको नुकसान नहीं होना चाहिए।
नुकसान क्या, बराबर छूटे हैं, नो लॉस नो प्रॉफिट।
हम्म हम्म
जो जो बच्चे बच्चे खा ले दूध घी वही बस कह लो,
वो ही बचता है।
हम्म।
वही बचा है।
गाय का अलग बिकता है, लोग कम शायद देते हैं पैसे उसके।
उसके पचास रुपये किलो गाय का।
हाँ, कम क्यों है उसके पैसे जबकि
गाय का गाय का दूध हल्का होता है।
हल्का होता है? तो वो तो डाइटिंग वाइटिंग वाले लोग वो तो ज़्यादा पीते हैं, उससे फ़ायदा होता है लोगों को। लोग बोलते हैं गाय के दूध में ज़्यादा फ़ायदा होता है।
बहुत लोग ना लेते ना, चाय अच्छी नहीं बनती उसकी, चाय अच्छी नहीं बनती।
हम्म हम्म। हाँ, लोगों को आदत पड़ गई है। गाय मरी बहुत लंपी से,
गाय बहुत मरी है, बहुत गाय मरी है।
कैसे बचाया? और जितनी बची हैं वो कैसे बची हैं?
वो कैसे बचाया, बस वो स्वाद दवा कराई डॉक्टर से, ऐसे बचाया।
कैसे बचाया?
हम्म।
उससे दूध तो खराब नहीं हुआ था?
नहीं, दूध खराब नहीं, कुछ नहीं, कोई दूध कुछ खराब नहीं हुआ, सब सही था।
दूध खराब नहीं हुआ, सब सही था।
हमने पिया था, कुछ भी खराब नहीं था।
हम्म। आप बताइए कितनी गाय हैं आपके पास और कितनी भैंस है?
अब नेताजी ने बता दी।
अच्छा, वही सेम आपका ही कॉपी कर लें,
हाँ, हमारा एक ही मामला, हमारा एक ही मामला है नेता का और हमारा।
एक ही मामला।
हाँ जी।
एक मामला।
अच्छा अच्छा, कुछ विशेष बात?
हम्म।
हमको तो लग रहा है कि प्रॉफिट में हैं आप।
नहीं, प्रो नहीं सुनो, प्रॉफिट में कैसे है, वो अलग का दाना कहाँ जाएगा, जो अलग से दाना देते हैं, बिलाना है और चना है और ये जो होता है गेहूं का दलिया, तो ये कहाँ जाएगा, ये भी तो वहीं लगेगा ना उसी में।
नेताजी बोल रहा था नो प्रॉफिट नो लॉस। हम्म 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 हम्म
ये तो एक खलकार उसका बता दिया चारे का, लेकिन वो भी तो मोल की आता है।
हम्म हम्म
बिलाना पचास साठ रुपया किलो है।
हम्म
चना भी देख लो कितना महंगा, आप भी लेते होगे चने ही तो खाने के लिए आदमी खाते हैं उनको, तो वो भी कितना महंगा है।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये है लेकिन काम तो करना पड़ रहा है क्या करें और कुछ काम है नहीं और तो कुछ है नहीं।
काम करना पड़ रहा है।
भाई ये खाने के लिए बच जाता दूध जा देसी अपना घर खा पी लेते और क्या है।
देसी। हम्म। अच्छा, इस तरह से बच रहा है वो।
हम्म नहीं तो वैसे तो आपको बता ही दिया हिसाब लगा के कि इतना तो अब जा रहा खर्चा में।
हम्म।
और घर में सदस्य दस हैं और इसी के पीछे हैं लेकिन करें क्या और काम तो कुछ है नहीं।
हम्म। अच्छा, बच्चे बच्चे नौकरी करते हैं?
नहीं।
नहीं करते इसी पे डिपेंड है।
घर इसी में डिपेंड है बस।
तो दूध से ही चल रही घर का पूरा, वो दूध से चल रहा है सारा खर्चा।
बस इससे ही चल रहा हाँ दूध से चलता है।
तो क्या कर रहे हैं बच्चे, पढ़ रहे कि नहीं पढ़ रहे?
पढ़ते तो हैं बच्चे लेकिन पढ़ के जब नौकरी नहीं लगेंगे मिलेगी नहीं नौकरी उनने तो फिर क्या करेंगे?
हम्म। कितने तक पढ़े हैं?
पढ़े हुए तो चौदहवीं कर रखी है किसी ने बारहवीं कर रखी है।
हम्म।
तो लेकिन जब नौकरी नहीं मिलेगी तो वे क्या करेंगे?
हम्म।
नहीं बच्चे तो लगते ही हैं लेकिन अब ये यहाँ ये जो टावर लगे हुए हैं नज़दीक गाँव में लोकल को यहाँ में लेते नहीं कुछ लोकल को तो नौकरी नहीं है।
हम्म। हम्म। हाँ, देख रहा हूँ मैं आसपास में बहुत बड़े बड़े टॉप टावर हैं यहाँ पे, शहरों के बीच गांव है ये।
हाँ लेकिन इनमें सब बाहर के जितने भी आदमी हैं इसमें कार्यकर्ता ये सब बाहर के हैं लोकल को नहीं लेते।
हम्म। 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 नहीं, पर अगर डिग्री होगी तो ले लेंगे ना वो।
नहीं लोकल को बहुत कम है ना डिग्री क्या करेगी जब लोकल को कम है।
हम्म। कम है क्यों?
अब ये तो पता नहीं जी क्यों वो जाने।
वो जाने, गड़बड़ करते होंगे लोकल वाले।
हाँ वो तो पहली जो परंपरा है ना कि भाई नज़दीक वाले लोकल वाले भाई अपनी दादागिरी दिखाएँगे वो लेकिन वो चीज़ नहीं है अब तो बहुत आदमी हिसाब के हो गए।
हम्म।
वो तो पहले मामले थे लेकिन वो चीज़ अब नहीं है अब तो बच्चे गाँव में भी सब पढ़ लिख गए ऐसी बात नहीं मेहनत कर रहे हैं।
हम्म। नहीं, हम लोग जब चाय पीते हैं ना, हम तो शहर में बैठे रहते हैं, चाय पीते समझते हैं दूध का दाम बढ़ क्यों रहा है, हमको समझ में नहीं आता। आपसे बात, चलिए बात करेंगे।
एक गाय एक भैंस है।
आपके पास कितनी गाय हैं और कितनी भैंस है?
एक गाय एक भैंस है।
तो एक गाय एक भैंस, कितना दूध दे रही है दोनों?
और सात सात किलो दे रही हैं।
सात सात किलो। चारा क्या खिला रहे हैं दोनों को पर डे रोजाना?
भूस खिलाते हैं खल डालते हैं दलिया डालते हैं।
हम्म। क्या रुपए लग रहे हैं?
रुपये तो तीन सौ।
तीन सौ रुपये।
हाँ।
सात सात लीटर दोनों, मतलब चौदह लीटर।
हाँ हाँ।
कितने में बिक रहा है ये?
पचास रुपये लीटर बिक रहा है।
पचास रुपये लीटर बिक रहा है, चौदह लीटर।
हाँ।
सात सौ होगा।
सात सौ का हाँ।
हम्म, करीब करीब सात सौ का। तो तीन सौ रुपये का चारा खिला रहे हैं, तो थोड़ा बहुत बच जा रहा है हल्का फुल्का, है ना?
चारा खिला दिया। हाँ।
इतना बच रहा है आपके पास में, इतना अभी बच रहा है।
हाँ चार सौ बच रहा।
लोग ये सोचते हैं कि ये महंगा क्यों हो रहा है दूध बार बार। हम लोग तो जब चाय पीते तो यही सोचते हैं।
देखो खल भी महँगी हो गई है चारा भी महँगा हो गया है पशु भी महँगा आ रहा है।
हम्म।
खाना खवाने पिलाने में कम ही बचता है।
कमी बचता है।
हाँ।
अभी तो बीमारी अभी आ गई थी लंपी, वो ठीक हो गई अब, कोई दिक्कत नहीं।
हाँ आ गई थी वो तो ठीक हो गई।
दूध खराब नहीं हुआ था ना उससे?
नहीं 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 दूध खराब नहीं
कुछ लोगों ने मैसेज चलाया कि दूध खराब हो रहा है।
नहीं नहीं दूध दूध कोई खराब नहीं है और बीमार से दूध का कोई मतलब नहीं है।
कोई खराब हम्म, तो ये जो दूध के भरोसे ही हैं आप या फिर कोई और भी काम है? भाई इसको बंद कर देना थोड़ा सा। हाँ, दूध के भरोसे ही हैं या बंद?
दूध के भरोसे ही है।
कोई और काम नहीं करते?
नहीं।
तो कैसे चल रहा है घर? इतने में चल जाता है?
हाँ इतने में चल जाता है।
इतने में चल जाता है।
हाँ।
चार सौ रुपये पर डे में चल जा रहा है, काम हो जा रहा है।
हाँ। हाँ। बारह हज़ार रुपये महीने के बचते हैं।
क्या बात कर हाँ।
बारह हज़ार में हमारा हज़ार दो हज़ार रुपये बचा लेते हैं उनमें से भी।
अच्छा, सोचिए बारह हज़ार में काम हो जा रहा है, उसमें उसमें भी बच जा रहा है।
हाँ महीने में। हाँ। हाँ।
कुछ कुछ लोगों की पचास हज़ार, साठ हज़ार, एक लाख भी सैलरी होती है और उनका बचता भी नहीं है।
उनके खाने खर्चा ऐसे ही है।
तो कहाँ से कौन सा खाना वाना खाते भी हैं कि नहीं खाते हैं आप लोग?
नहीं रोटी खाते हैं चाय पीते हैं चटनी खाते हैं सब्ज़ी नहीं बनाते हैं।
हम्म। अच्छा, क्यों सब्जी तो गांव में अच्छी मिलती है।
हाँ। नहीं ये पिज्जा खाते हैं उनके पास नहीं बचते हैं पैसे।
हम्म, आप लोग पिज्जा नहीं खाते?
हाँ। नहीं हम नहीं खाते।
तो यही जो घर में है बनता उस वही खाते हैं।
हाँ वही खाते हैं।
फिल्म विल्म देखने जाते हैं?
नहीं नहीं।
फिल्म नहीं देखते। चार सौ पाँच सौ रुपये खर्च हो जाता क्योंकि एक बार के टिकट में वहाँ नहीं जाते हैं।
हाँ नहीं जाते कहीं भी। नहीं।
टीवी देखते हैं, देख लेते हैं।
नहीं टीवी भी नहीं देखते हैं।
टीवी भी नहीं देखते हैं।
अब तो वो दूसरे के मोबाइल नहीं नहीं कोई नहीं देखता है।
बच्चे लोग तो देखते होंगे ना?
दू, दूसरे के उसमें जो मोबाइल में देख लेते हैं टीवी वीवी तो।
कोई नहीं देख रहा? मोबाइल पे ही हो जाता है।
हाँ।
डेटा का खर्चा है मतलब जो थोड़ा बहुत जो खर्चा आता है ना मोबाइल का।
हमारा नहीं है हमने नहीं करवा रखा है डेटा पेटा।
अच्छा,
हम नहीं जानते हम तो खाते हैं लौटते हैं।
किसान के परिवार में लोगों से बात करते हैं, बच्चे लोग क्या बोलते हैं? पापा क्या करते हैं?
पापा खेती करते हैं।
खेती करते हैं।
हाँ।
भैंस गाय है ना?
हाँ भैंस गाय है।
है।
हाँ।
आप क्या करते हो और
हम पढ़ते हैं।
कौन सी क्लास में पढ़ रहे हो?
फिफ्थ।
फिफ्थ। क्या फीस है महीने की?
महीने की फीस होगी यही हज़ार दो हज़ार रुपये।
हज़ार दो हज़ार है या दो हज़ार है?
हज़ार है।
हज़ार है।
हाँ।
क्या बोलते हैं पापा? ठीक सब ठीक चल रहा है? आप देखते पापा को सब ठीक चल रहा है, कुछ गड़बड़ भी चल रहा है अभी?
गड़बड़ है बहुत।
क्या गड़बड़ है?
बिजली का बिल इतना आ जाता है महीने का।
कितना बिल आ रहा है?
आ जाता है कम से कम दस पाँच हज़ार पाँच हज़ार रुपये आता है हर महीने।
पाँच हज़ार महीना आता है।
हाँ।
इतना बिजली कहाँ खर्च करते हैं आप?
पता नहीं।
करते हो क्या गड़बड़ कुछ?
नहीं घर पर तो हम कुछ भी नहीं करते।
कुछ भी नहीं करते।
नहीं।
मोबाइल वोबाइल देखते?
नहीं मोबाइल नहीं चलाते हम।
बच्चे लोग नहीं चलाते?
नहीं ये हमारा भाई है बड़ा।
हम्म, ये चलाता है मोबाइल।
हाँ ये चलाता है मोबाइल।
इधर आओ, इधर आओ। मोबाइल चलाते हो क्या ज़्यादा?
इधर आओ।
क्या देखते हो? वेब सीरीज देखते हो क्या?
हाँ।
हम्म, कौन सी वेब सीरीज देखी?
इंस्टा इंस्टाग्राम हाँ।
हाँ, इंस्टा चलाते हो? तो कुछ फॉलोवर वॉलोवर है? कितने हैं?
एक हज़ार।
एक हज़ार हो गए हैं।
हाँ।
तो अभी तो कुछ मिल नहीं रहा होगा उसमें ना। हम्म, अभी कौन सा वीडियो बना लिया?
अभी।
अभी जो ट्रेंडिंग में चल रही है।
जो ट्रेंडिंग में चलता है वही बनाते हैं।
अभी क्या ट्रेंडिंग चल रहा है?
अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है पतली कमरिया बोले।
अरे बताओ कौन सी पतली कमरिया, हमें बता दो।
चलो भाई बताओ।
ये बताएंगे आप।
हम्म।
हिंदी ये बताएंगे बड़े भाई, अब मुझे क्या पता।
क्या ट्रेंडिंग क्या है ये पतली कमरिया, कौन सा गाना है ये?
ये छुआ छुई की बीमारी है।
अच्छा रुको भाई, ये क्या ले जा रहे हो?
जी इसमें है गाय भैंसों के लिए कचरा।
गाय भैंसों के लिए कचरा?
हाँ जी।
गाय कचरा खाती है, भैंस कचरा खाती है?
जी जो खाना बचता है चावल सब्जी ये।
हम्म। कहाँ से ला रहे हो ये?
ये ला रहे फेज टू।
फेज टू से। ये इतना सारा कहाँ होटल से ला रहे हो, कहाँ से ला रहे हो?
School school.
स्कूल से। ये खाना बच गया वो लेके आ रहे हो वहाँ पे?
हाँ।
अच्छा, ये दोनों कंटेनर में रख के ला रहे हो। हम्म, गाय के लिए चारे का इंतजाम ऐसे भी किया जाता है। तो बात करने में ये बात समझ में आई कि दूध महंगा क्यों हो रहा है। तो जहाँ से दूध आता वहीं जाकर ये बात पता लगी है कि चारा महंगा है। अब इनपुट कॉस्ट महंगी है तो आउटपुट कॉस्ट उसी हिसाब से महंगी हो जाएगी। लेकिन महंगा नहीं कहा जा सकता किसान के लिए, क्योंकि किसान तो बोल रहा है कि हमको कुछ बच नहीं रहा, ज़्यादा प्रॉफिट है नहीं। और हम लेकिन सोचते हैं कि किसान को प्रॉफिट भी हो सकता है, लेकिन है नहीं, दाम इसलिए बढ़ रहे हैं। लेकिन जब हम चाय पीते हैं या दूध पीते हैं शहरों में तो हमको समझ में नहीं आता है। चलिए फिलहाल चलते हैं।